Virat Kohli एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व है, जिसे किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है। उनकी जीवनी के लिए बहुत कम शब्द है। दुनिया में ऐसे लोग बड़ा जल्दी सफल होते हैं, जिनको उनके माता पिता का पूरा समर्थन मिलता है। ऐसी ही कहानी है इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान Virat Kohli की। आज विश्व क्रिकेट में सबसे बढ़िया प्रदर्शन करने वालों में से एक विराट भारतीय राष्ट्रीय क्रिकेट टीम के कप्तान भी रह चुके हैं। यह एक भारतीय क्रिकेटर हैं। दाएँ हाथ के शीर्ष क्रम के बल्लेबाज कोहली को दुनिया के सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाजों में से एक माना जाता है। Indian test captain Virat Kohli के बारे में कौन नहीं जानता, लेकिन उनके इस सक्सेस की स्टोरी बहुत कम लोग ही जानते हैं। Virat Kohli का जन्म दिल्ली में 5 नवंबर 1988 को हुआ था। Virat Kohli पंजाब फैमिली से बिलोंग करते हैं। उन्होंने अपनी शिक्षा विशाल भारतीय स्कूल से हासिल की थी। उनके माता का नाम सरोज कोहली और पिता का नाम प्रेम कोहली था। इसके अलावा उनकी एक बड़ी बहन और एक बड़ा भाई भी है। उनके पिता एक वकील थे और उनकी मौत दिसंबर 2008 में हो गई थी। उनके परिवार के अनुसार जब कोहली तीन साल के थे तभी उन्होंने क्रिकेट बैट हाथ में ले ली थी और अपने पिता को बॉलिंग करने को कहा था। नौ साल की उम्र में विराट ने West Delhi cricket academy join की, जबकि विराट के पिता ने तभी विराट को प्रोफेशनल क्रिकेट सिखाने के लिए पड़ोसी के कहने से एकेडमी ज्वाइन करा दी। राजकुमार शर्मा ने उनको एकेडमी में ट्रेनिंग दी। खेल के साथ ही वो पढ़ाई में अव्वल थे। विराट के टीचर्स तभी कहते थे कि विराट का फ्यूचर बहुत ही ब्राइट होगा। 18 दिसंबर 2006 को ब्रेन स्ट्रोक की वजह से काफ़ी दिनों तक आराम करने के बाद उनके पिता की मृत्यु हो गई। अपने प्रारंभिक जीवन को याद करते हुए कोहली एक साक्षात्कार में बताते हैं कि मैंने अपने जीवन में बहुत कुछ देखा। मैंने युवा दिनों में अपने पिता को खो दिया, जिससे पारिवारिक व्यापार भी डगमगा गया था। इस वजह से मुझे किराए के रूम में भी रहना पड़ा। ये समय मेरे और मेरे परिवार के लिए काफ़ी मुश्किल था। विराट कहते हैं कि आज भी वो दिन याद आते हैं तो आँखों में आँसू आ जाते हैं। कोहली के अनुसार बचपन से ही क्रिकेट प्रशिक्षण में उनके पिता ने उनकी सहायता की थी। मेरे पिता ही मेरे लिए सबसे बड़ा सहारा थे। वही थे जो रोज मेरे साथ खेलते थे। आज भी मुझे उनकी कमी महसूस होती है। Virat Kohli को गहरा सदमा तब लगा जब वो कर्नाटक के खिलाफ दिल्ली की ओर से एक रणजी मैच खेल रहे थे। उसी दौरान उनको पता चला कि उनके पिता की मौत हो गई है। यह मैच में इनकी टीम को उनकी बहुत ज़रूरत थी। अगर ऐसे में वो मैच छोड़ दें तो उनकी टीम हार रही थी। इस दुविधा में उन्होंने मैच खेलने का निर्णय लिया और बखूबी हिम्मत के साथ खेले। इतना बड़ा सदमा लगने के बावजूद उन्होंने अपना कॉन्फिडेंस नहीं खोने दिया। उन्होंने हिम्मत दिखाते हुए अपनी टीम के लिए एक अच्छी पारी खेलकर अपनी टीम को मुसीबतों से उबारा।
उसके बाद वो सीधे घर गए और अपने पिता का अंतिम संस्कार किया। तब उनकी उम्र मात्र अठारह साल ही थी। इस घटना से पता चलता है कि उनके काम के प्रति निष्ठा, प्रतिबद्धता और मानसिक ताकत कितनी ज़्यादा है। यही स्वभाव ने उन्हें सफल एवं महान बना दिया। हम विराट के इस जज्बे से बहुत कुछ सीख सकते हैं। Virat Kohli का क्रिकेट करियर। साल 2008 में Virat Kohli की भारतीय टीम ने अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता था। इसके बाद 18 अगस्त 2008 को Virat Kohli ने श्रीलंका के खिलाफ अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू मैच खेला था। इसके बाद 2011 में वर्ल्ड कप के लिए कोहली का चयन हुआ, जिसमें कोहली ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया और वर्ल्ड कप इंडिया का खिताब अपने नाम किया।